नमस्कार विज्यार्ति मित्रो आजे आपने दोरण छो चेप्टर सेवेन मा धार्मिक स्थिती विशे आगणना भागमा थोड़ो घण अप्यास करी गया परहन्तु हवे आपने आगण प्यास कर्सूं विश्योव धर्मणी जेमज सेव धर्म पन गूप्त काडंमा विकस्यु होतो दक्षेन भार्मा सेव संतो नाइनार केवाता ज्यारे विश्याव संतो छे ए अल्वार केवाता सेव धर्मों छे एलेके सीव नाजे संतों छे ये नईनार केवादा अने वैश्नों संतों छे अलवार केवादा मही सा सूर मर्दी नियरलेके दुर्गानी पुजा ये पन प्रचली थती सूर्य अने कार्तिके नी पुजा पन प्रचली थती गुप्त युग मा बोध धर्म अने जेन धर्मनों पन विकास थायो हतो। समुद्र गुप्त बोध धर्मनों सरक्ष हतो। एटले के ये बोध धर्मनों पन रक्षन करतो। बोध धर्मना महायान अने हीनładaं पन्थ विकासया हता। एगे सारा पन हता अने खरापन हता। गुप्त युगिन सांस्कृतिक स्थीती। गुप्त युग सांस्कृतिक रिते भारत नो सुवर्न युग हतो। आ युगमा अनेक नवी भासाओ उत्पन थई हती। कालिदास, सकंध स्वामी, हरी स्वामी अने राने विजिया तथा आरियसूर आ समयना महत्वना साहित्यकारो हता। आ सर्वमा कालिदास, सर्वस्रेष्ठ हता। कालिदास ने भारतना सेक्स पीर कहवामा आवे सर्वस्रेष्ठ हता, सव थी उत्तम। तिमने भारत्य महा कावियोनी कथावस्तु थी लई, अभिग्नान सांकुतलम, रखुवन्सम औने मेक दूतम जेवा महा कावियोनी रचना क गुप्त यूग ए मंदीर स्थापत योनी रचनानो यूग हतो। गुजरात मा गोप, नचना, कोठार नूँ पार्वती मंदीर अने जासी नूँ मंदीर ए भारत ना सोव प्रथम इटेरी मंदीरों छे। गुप्त यूग आ द्रश्टी ए मंदीर स्थापत यानी सरुवात दर्शावे छे। प्रमाण मा बनी अने मंदीरों मा सुकरवा मा वेली तो के तेने पत्रावामा आवती। गुप्त यूग मा विग्नान नी स्थिती। के ए समये पन विग्नानी तोरणे आपने घणी परिस्थिती ओछे जोवा मडती। महान विग्नानी को मा आर्यभट अने वरा मिहीर आ समय मा थया। आर्यभटे सुनिय अने दसास पत्तती नी स्वोध करी। वरा मिहीरे ब्रुहत सहीता नामनो खगोड सास्त्रने लगतो महत्व पून ग्रंथ लख्यो। वागभटे आयूर्वेद क्षेत्रे अस्टांग रदय सहीता नामनो महान ग्रंथ लख्यो। आ काडे मनुश्यो अने प्राणियो माटे वेदिक सास्त्र ए विकस्यो। के एना माटे ना पन वेद सास्त्रो। के एने लखती जियकाई आयूर्वेद ने लखती दवाओ। एनी पन ए सास्त्रो छे विकस्या। आथी घोडाओनी दवाओ पन सोधाय। अती ए समय रासाण सास्त्रों नो पन खास्सो विकास थयो आतो रासाणिक शेत्रे पन तेनो विकास थयो अतो तेनो सर्वस्रेश उदारण दिल्ली पासे आवेला मेहरोली नो स्थम्ब छे कि ए समय ए स्तंब जे लोखन नो एवी रिते रसाण सास्त्रों थी बनावा मावेलो लोखन लोस्तम कि आज सुती टाड तड़को वर्सार होवा छता पणे ने काट लागयो नथी त्यार पछी आवसे समराट हर्ष वर्धन गूप्त युग पछी प्राची इन भारतना महत्व पून राजियों मा अर्ष वर्धननू राजिय गणाईचे तेवो थानेस्वर ना पुष्य भूती वन्सना हता क्या ना हता पुष्य भूती वन्स राजिय श्री कनोजना राजा प्रभाकर वर्धनना पुत्र राजिय वर्धन अने हर्ष वर्धन हता प्रभाकर वर्धन अले क्या राजिय वर्धन अने हर्ष वर्धन चे कोना पुत्र हता तो क्ये प्रभाकर वर्धनना ज्यारे तेमनी पुत्री राज्यस्री हती। के ए समय राज्यस्री नुँ अपरण छे ए करेलू कोणे तो के कनोजना राजा द्रूव वर्माई है औने एनी बेन नेल के राज्यस्री ने बचावा एमा ए प्रभाकर वर्धन ना पुत्र कोण राज्य वर्धन नुँ मृत्यु थायू हतू दोडी सा सारस्वत गोंड मिथीला सुधी पोतानु सामराजिय फेलावेलू। वच्चे थायला नर्मदाना युद्रमा समराट हर्षनों पराजय थायू अने हर्ष मोटे भागे नर्मदा थी उत्तरना सप्ती साडी राजा गणाता। समराट हर्षनों सांस्कृतिक प्रदान बहु जगत यनु हदू। तेमा समयमा महान चीनी यात्री युवन स्वांग ये भारत आविया चीन थी क्याम्या भारत कोण युवन स्वांग। तेना तेमना राजदर्बार मा रहिया। हर्ष सेव भक्त याता अलगे सीव ना भक्त याता। अने पचितेव बोध धर्मना महान अनु याई बनिया। तेमने कनोजमा युवन स्वांग ना अध्यक्स पदे एक धर्मपरी सदनु आयोजान करियो। बुधनी प्रती माये आथीनी अंबाणी पर मुर्ती मुकी अने तेनी सुकरी अंबाणी परलके बुधनी प्रती मालके बुधनी मुर्ती छे ये आथीनी अंबाणी पर मुकी अने तेनी पुजा करावी स्थापित करी हती। महायान औने हीन यान संप्रदायों विसे आ परिसदों मा गोष्टी योजाय हती समराठ हर्ष, साहित्य, कला औने विधिया प्रतिय अनुराग राकतो हतो तेना दर्बार मा महान कवी बान भट संकडायला हता जिमने हर्ष चरितम काने कादम बरी जिवा संस्कृत साहित्य ना महान ग्रंथो जे ये लख्या हता मैयूर भट अने कवी जैसेन पन हर्ष ना समयना महान कवी ओ अता के ए समय ये जे संकडायला कोण तो के बान भट अने साधे जैसेन ये पन हर्ष वर्धनना समयना महान कवी ओ अता समराट हर्ष पोते पन उच कोटीना साहित्य कार हता तेमने पिरिय दर्सी का अने रतना वली नामना बे नाटकोनी रजना करी हती साथे साथे भगवान बुधनी जातक कथा पर नागानन नामनू विशिष्ट नाटक पन ए लख्यू हतू हर्षे अन्य देसो साथे पन मेत्री सबंदो बांधिया हता तेने पोताना दूत मंडणने चीन मा मोकलिया हता कोने तोके हर्ष वर्धाने तेज रिते चीन थी भारतमा चीनना दूत मंडणे मुलाकात लिधी जें पोताना दूतने चीन मोकलिया तेम चीनना दूत मंडणे पन भारतनी मुलाकात लिधी अने आ द्रश्टी ये समराथ हर्ष एक उच कोटीना सासक विजेता वहीवट करता अने साहित्यकार हता तेमने नालंदा विज्यापितने निभावा माटे सो गाम एप भेटनमा आपिया हता केटला सो गाम? पुल केसी बिजो समराथ हर्ष ना समकालिन राजाओ मा सवथी सकती साडी चालूक्य मनसी राजा पुल केसी बिजा हता सवथी सकती साडी राजा कोण तो पुल केसी बिजा तेमने महराष्ट्रमा राष्ट्र कुत्रो पासे थी सत्ता आजकी पोतानु राजिय स्थापियो अने पुलकेसी बिजाए 40 वर्स जेटला लांबा समय सुथी सासन कर्यू हतू तेमने समराट हर्षने पन हराविया हता ते महान विजेता हता कोण पुलकेसी बिजो तेमने दक्षिन भारतना कंदबो माहेस्वरना गंगो कोकणना मोरियोने हरावी दक्षिन पन्थना स्वामीनू बिरूद छे ए प्राप्त कर्यू हतो लाट, मालव अने गुर्जरोने पन तेने हराविया हता करनाटक, महराष्ट्र, कोकण ए समगर विज्थारनू ते स्वामी हतो कोण पुलकेसी बिजो हर्ष्णी जिम तेने पन अन्य देशो साथे सबंधो छे ए विक्षाविया हता तेने इरान मा पोताना एक राज दुतने मोकलियो हतो कि जो हर्ष्वधन चेने चीन मोक लेला पोताना दुतोने अन्य पुलकेसी बिजाईये पन पोताना राद दुतोने क्या मोकलिया हता इरान मा इरानना सहें सा खुसरो बिजा तेना सुंथया मित्र हता तियार पचियावसे अन्य राजियो आ समये अन्य राजियो मा काची ना पलवो राजस्थान ना गुर्जर प्रतिहारो वल्भी ना मेत्रको दक्सिन गुजरात मा गुर्जरो पस्मीन ना करकोटको वगेर एनों समावेस थाय छे जेमा काची ना पलवो स्थापतियो अन्य कलाने लिधे ए प्रक्यात थया हता ए समये तेमने ब्रह्मा, विष्णू अने महेस्नी अने एक मुर्तियो सीला ओमा लेके पथरोमा कंडारी अने मंदीरो बंधाविया हता महाबली पुरमना समुद्र तटे रथ मंदीरो बंधाव नारा पल्लवोये पारतनी संस्कृतिक सम्रुधीमा वधारो करियो छे काची वरममा तेमने बंधावेलो कैलास नाथ मंदीर ते समयनू सवती स्रेष्ट मंदीर गणावी सकाई ए समयना राजा होये पन खुब ए सर्वस्रेष्ट केवाता अने खुब एने प्रगती पन करी हती दर एक विध्यार्थी ए स्वाध्याईना प्रस्णों मा थी टुकमा उत्तरापो बरोबर छे तो एक टुकमा उत्तरापोना बे प्रस्णों छे ए बे प्रस्णों ना जवाब रफ भुखमा लखवा प्रस्णों प्रस्णों कर दो ए सकता है